Assalamu alaikum student, welcome to online class. How are you all? Hope you are all good. I am your math teacher. Today our work in copy work. So now open your copy. सबसे पहले हम होमवर्क की हेडिंग डालेंगे ब्लू पेंसिल से, उसके बाद डेट डालेंगे, उसके बाद हम टॉपिक की हेडिंग डालेंगे Subtraction। क्या हमारा आज का टॉपिक क्या है? Subtraction, उसकी हेडिंग डालेंगे। अब हम अपने वर्क की तरफ बढ़ते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है 9 2 7 3। हम क्या करेंगे Subtraction में? हम क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं, यानी तोड़ते हैं, काटते हैं, यानी सब्ट्रैक्ट में तोड़ना या काटना, वैसे हम माइनस भी कहते हैं। सही है। हम क्या करेंगे, आप 9 स्केल ले लें, रेजर ले लें, या फिर शॉर्पनर ले लें, या फिर इसके वो पेंसिल ले लें। सही है। हमने क्या लिया, पेंसिल ली, नाइन पेंसिल ली, सही है, या कलर पेंसिल ले लें। उसके अंदर से हमने 9, पहले जब हमने पेंसिल ली उसके अंदर हम क्या करेंगे, 2 पेंसिल को हटा देंगे। 2 पेंसिल को हटाएंगे तो हम देखेंगे हमारे 2 पेंसिल हटाने के बाद कितनी रह गई। हम काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6 7। ठीक है। जब हमने 9 पेंसिल ली उसके अंदर से 2 पेंसिल हटा दी तो हमारे पास कितनी पेंसिल बची, 7 पेंसिल। तो हमारा क्या आंसर आया, 7। यानी कि हमने 9 में से जब टू प्लस टू माइनस किए तो हमारे पास आंसर आया 7। तो हम यहाँ लिख देंगे 7 नीचे, ठीक है, बॉक्स में। उसके बाद हम 7 पेंसिल लेंगे, सही है। 7 पेंसिल लेने के बाद उसके अंदर से हम 3 पेंसिल हटा देंगे। 3 पेंसिल हटाने के बाद हम काउंट करेंगे कितनी पेंसिल हमारे पास रहेगी, 1 2 3 4, सही है। जब हमने 7 में से 3 माइनस किए तो हमारे पास आंसर आया 4, हम यहाँ लिख देंगे 4। ऐसे ही बाकी क्वेश्चंस आप लोग करेंगे। एक क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करके बता दिया, यानी बस समझा दिया कि किस तरह करेंगे, क्या तरीका होता है माइनस करने का। ऐसे ही बाकी 15 क्वेश्चन जो आपको हैं गिवन, वो आप सारे क्वेश्चन इस तरह से ही करेंगे, सही है। अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Multiplication। आप नेक्स्ट पेज ओपन करेंगे कॉपी का, उसके ऊपर क्लास वर्क की हेडिंग डालेंगे ब्लू पेंसिल से, डेट मेंशन करेंगे और टॉपिक की हेडिंग डालेंगे ब्लू पेंसिल से। हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है 2 3, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 4 के टेबल से, सही है। जब हम फो-, 4 के टेबल से मल्टीप्लाई करेंगे, पहले हम 3 के टाइम पढ़ेंगे 4 का टेबल और फिर उसके बाद 2 टाइम पढ़ेंगे। पहले हम फोर टाइम थ्री टाइम पढ़ते हैं, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सही है। तो हम जो 12 का आंसर आया हमारा उसकी एक वैल्यू हम नीचे लिखेंगे और एक वैल्यू ऊपर लिखेंगे। ट्वेल्व हमारे पास आंसर आया, उसकी वैल्यू हम एक नीचे लिखेंगे एक ऊपर लिखेंगे, यानी टू नीचे लिखेंगे वन ऊपर लिखेंगे। उसके बाद हम फोर का टे-, फोर का टेबल पढ़ेंगे टू टाइम, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, ठीक है। हमने आंसर हमारा जब हमने टू का फोर का टेबल टू टाइम पढ़ा तो हमारे पास आंसर आया एट। उसके बाद हम जो वन हमारे ऊपर गिवन था ना, जो हमने टू ट्वेल्व का वन जो ऊपर लिखा था उसको हम एट में प्लस कर देंगे, सही है। अब प्लस करने के बाद जो आंसर आएगा वो हम नीचे लिखेंगे। प्लस करने के बाद हमारे पास क्या आंसर आया, नाइन, तो हम यहाँ नीचे लिख देंगे नाइन। ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व हो गया। अब हम अपने क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर टू हमें क्या गिवन है, फाइव फोर, सही है। उसके उसको हम प्लस कर, वो मल्टीप्लाई करेंगे टू से, ठीक है। मल्टीप्लाई करेंगे हम टू से, हम टू का टेबल पढ़ेंगे पहले फोर टाइम, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, सही है। टू फोर ज़ा एट, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे नीचे आंसर लिखेंगे एट। उसके बाद हम टू का टेबल पढ़ेंगे फाइव टाइम, ठीक है। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, सही है। हमारे पास आंसर आया टेन, तो हम पूरा का पूरा आंसर नीचे ही उतार देंगे क्योंकि नेक्स्ट में हमारे पास कोई वैल्यू गिवन नहीं है। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू हमारा कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा सिक्स टू, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, यानी हम थ्री का टेबल पढ़ेंगे टू टाइम और सिक्स टाइम। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स। हमने पहले टू टाइम पढ़ा टेबल तो हमारे पास आंसर आया सिक्स, तो हम यहाँ लिख देंगे सिक्स आंसर। उसके बाद हम थ्री का टेबल पढ़ेंगे सिक्स टाइम, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, सही है। हमने थ्री जब थ्री का टेबल हम सिक्स टाइम पढ़ेंगे तो हमारे पास आंसर आया एटीन, हम यहाँ लिख देंगे एटीन। हम यहाँ पे पूरा आंसर लिखेंगे क्योंकि हमें नेक्स्ट में कोई वैल्यू गिवन नहीं है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है, हमें क्वेश्चन नंबर फोर गिवन है फोर टू, सही है। उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, यानी थ्री का टेबल हम टू टाइम पढ़ेंगे और फोर टाइम पढ़ेंगे। पहले हम टू टाइम पढ़ेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, सही है। हम यहाँ पे आंसर क्या लिखेंगे सिक्स। जब हमने थ्री का टेबल टू टाइम पढ़ा हमारे पास आंसर आया सिक्स, तो हम यहाँ लिख देंगे सिक्स। उसके बाद हम थ्री का टेबल फोर टाइम पढ़ेंगे, सही है। हम जब फोर टाइम पढ़ेंगे स्टार्ट करते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। हम उस थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व यानी हम उसका पूरा आंसर नीचे ही उतारेंगे, ट्वेल्व पूरा लिखेंगे क्योंकि नेक्स्ट में हमारे पास वैल्यू गिवन नहीं है। उसके बाद हम फाइव क्वेश्चन देखेंगे। फाइव क्वेश्चन है हमारे पास सेवन और सिक्स, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, फाइव का टेबल हम पहले सिक्स टाइम पढ़ेंगे, उसके बाद हम सेवन टाइम पढ़ेंगे। हम पहले फाइव सिक्स टाइम पढ़ते हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। ठीक है, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी हो गया। हम क्या करेंगे, उसका थर्टी का जो ज़ीरो है उसको नीचे लिखेंगे बॉक्स में और थ्री को हम सेवन के ऊपर लिखेंगे। सही है। उसके बाद हम फाइव का टेबल सेवन टाइम पढ़ेंगे। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। सही है, आंसर हमारा आया थर्टी फाइव। बट हम क्या करेंगे, जो हमारे पास थ्री ऊपर गिवन है सेवन के, उसको हम थर्टी फाइव के अंदर ऐड कर देंगे, यानी प्लस कर देंगे। तीन नंबर काउंट करेंगे थर्टी फाइव के बाद thirty six, thirty seven, thirty eight. हमारा आंसर क्या आया थर्टी एट। हम यहाँ आंसर लिखेंगे थर्टी एट। सही है। उसके बाद हम अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा टू फाइव, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, यानी फोर का टेबल हम फाइव टाइम पढ़ेंगे, फिर टू टाइम पढ़ेंगे। पहले हम फोर फाइव का फोर का टेबल फाइव टाइम पढ़ते हैं। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। सही है। हम क्या करेंगे, ट्वेंटी का जो ज़ीरो है वो हम नीचे लिखेंगे और टू को हम टू के ऊपर लिखेंगे। सही है। उसके बाद हम फोर का टेबल टू टाइम पढ़ेंगे। फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। ठीक है, एट एट आया। अब हम क्या करेंगे, एट को हम टू में प्लस कर देंगे और टू कौन सा था हमारा, जो हमने फाइव का टेबल पढ़ा था, फाइव टाइम पढ़ा था फोर का टेबल, तो हमारे पास आंसर आया था ना ट्वेंटी। हम यहाँ पे टू हमने यहाँ पे ऊपर उतारा था हम, तो हम उसको एट को टू में प्लस कर देंगे तो हमारे पास आंसर आएगा टेन। सही है, तो हम उसको आंसर लिख देंगे टेन। ये है हमारा क्लास वर्क। आप अपना नेक्स्ट पेज ओपन करेंगे कॉपी का, उसके ऊपर हम हेडिंग डालेंगे ब्लू पेंसिल से एच डब्ल्यू यानी होमवर्क की डेट मेंशन करेंगे पेंसिल से, और उसके बाद टॉपिक Multiplication की दोबारा ब्लू पेंसिल से हेडिंग डालेंगे। और आप लोग, अब मैंने आपको पहले बताया था कि हम Multiplication किस तरह करते हैं, लेकिन अब आप लोग ये ख़ुद करेंगे। सही है। हमें क्वेश्चन नंबर वन गिवन है टू फोर, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे फोर के टेबल से, यानी फोर का टेबल फोर टाइम पढ़ेंगे पहले, फिर फोर का टेबल टू टाइम पढ़ेंगे। सही है। उसको हम क्या मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आंसर आएगा वो लिखेंगे। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर टू में गिवन है हमें, क्या क्या गिवन है question number two, nine six, उसको हम मल्टी।